तो hello guys, welcome back to new video session. आप सबका रोजगार लाइव के इस वीडियो में स्वागत है। AIIMS CRE recruitment के लिए जितने भी साथी एग्जाम देने जा रहे हैं उनमें से बहुत सारे साथियों के कुछ इंपॉर्टेंट डाउट्स है कि सर हमें एग्जाम सेंटर में एक तो एडमिट कार्ड लेकर जाने का बोला है, साथ में एक फोटो आईडी प्रूफ लेकर जाने का बोला है, साथ में एक डिक्लेरेशन का बोला है कि सेल्फ डिक्लेरेशन क्या है। क्योंकि होता क्या है कि एडमिट कार्ड के साथ में ही एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आता है छोटा सा, उसके साथ में ही आता है नीचे, जिसको आपको फिल करना होता है, उसमें साइन करके आपको रखने होते हैं। जब आप एग्जाम सेंटर जाते हैं तो उसको सेल्फ डिक्लेरेशन माना जाता है। लेकिन एम्स के इस बार जो एडमिट कार्ड आए उनके साथ में सेल्फ डिक्लेरेशन नहीं दिया हुआ है। तो एक तो ये बड़ा डाउट है कि उसका क्या कर सकते हैं, और कुछ बच्चों के ऐसे डाउट्स है कि हमें एक एडमिट कार्ड निकलवाना है या दो एडमिट कार्ड निकलवाने हैं, एडमिट कार्ड कलर्ड निकल, निक, निकलवाना है या ब्लैक एंड व्हाइट चल जाएगा, साथ में फोटो कितनी लेकर जानी है या लेकर नहीं जानी है, ड्रेस कोड क्या है, ये तमाम जो आपके सवाल है इन सब का जवाब मैं इस वीडियो सेशन में आपको देने की कोशिश करूंगा। तो ये इंपॉर्टेंट वीडियो सेशन है, एक बार सारे देख लेना, छोटा सा सेशन है, आपके लिए बहुत ही जरूरी इसके अंदर जानकारी रहने वाली है, ताकि तमाम जो आपके डाउट्स हैं एग्जाम सेंटर को लेकर, एग्जामिनेशन को लेकर, वो आपके दूर हो सके। देखिए यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शंस है वो मैंने पीडीएफ Download करी हुई है, आपके सामने मैं रखी है, और यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या क्या है वो मैं आपको इसमें बता देता हूँ। एक तो ये सेल्फ डिक्लेरेशन वाला डाउट है, इसको दूर करना है, अभी हम बात करेंगे इसको लेकर कि इसके लिए क्या कर सकते हो। एक साथ में लेकर क्या जाना है, तो देखिए लेकर जाने के लिए वैसे तो आपको एडमिट कार्ड लेकर जाना है, और देखो एडमिट कार्ड का ये है कि भी इन्होंने बोला है कि आपका जो एडमिट कार्ड है वो एकदम क्या होना चाहिए, नीट एंड क्लीन होना चाहिए प्रिंट आउट। तो आप कलर्ड प्रिंट निकलवा सकते हो, यानी कलर्ड जो एडमिट कार्ड है उसका प्रिंट निकलवाओ। जिनके एग्जाम एक, एक ही टाइम पे दिया है, जैसे सुबह तीन घंटे आपका एग्जाम होना है तो आप एक एडमिट कार्ड लेकर जा सकते हो, लेकिन आपका एडमिट कार्ड अलग अलग शिफ्ट में है तो आपको एक से ज्यादा एडमिट कार्ड की कॉपी निकलवानी है। आपका एग्जाम अठारह को और बीस को है तो आपको दो एडमिट कार्ड निकलवाने हैं और आप कलर्ड निकलवा लेना, निकलवा लेना ताकि कोई आपकी दिक्कत ना हो, ठीक है। मतलब कलर एडमिट कार्ड होगा वो एकदम क्लियर होगा, स्पष्ट होगा, उस पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगा। इसके बाद में कुछ बच्चों का ये डाउट था कि मैं आईडी प्रूफ में क्या लेकर जा सकता हूं, तो आईडी प्रूफ में एक तो आप आधार कार्ड लेकर जा सकते हो, लेकिन ओरिजिनल लेकर जाना है। उसके बाद में आप ई आधार भी लेकर जा सकते हो प्रिंट आउट निकलवा के, और वो भी आपका क्या होना चाहिए, उसी टाइम का निकाला हुआ, यानी उसकी फोटोकॉपी नहीं होनी चाहिए। और पासपोर्ट्स आप लेकर जा सकते हो, ओरिजिनल चाहिए। वोटर आईडी आप लेकर जा सकते हो, ओरिजिनल चाहिए। पैन कार्ड आप लेकर जा सकते हो लेकिन ओरिजिनल होना चाहिए। ड्राइविंग लाइसेंस लेकर जा सकते हो लेकिन ओरिजिनल होना चाहिए। मतलब जो भी आप फोटो आईडी प्रूफ लेकर जाओगे वो आपका ओरिजिनल होना चाहिए, उसकी फोटो कॉपी नहीं चलेगी, इस बात का विशेष ध्यान रखना। और आपको ऐसी फोटो आईडी लेकर जानी है जो एकदम नीट एंड क्लीन हो, आपकी फोटो उसके अंदर एकदम स्पष्ट दिखाई दे रही हो, ठीक है। और इसके बाद में आपको ये बोला गया है कि क्या आपको काम नहीं करना है, तो क्या क्या काम नहीं करना। वैसे तो आप सबको पता रहता है, आपने कोई ना कोई एग्जाम दिया तो आप सबको पता है, लेकिन फिर भी आप जान लीजिए कि आपको कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम नहीं लेकर जाना है, ठीक है। आपको घड़ी वगैरह, क्लॉक वगैरह, कैलकुलेटर वगैरह नहीं लेकर जाना है, ठीक है। आपको कोई भी गहना पहन के नहीं जाना है, ऑर्नामेंट नहीं लेकर जाना है, रेस्ट बैंड, कलाई का जो बैंड होता है वो नहीं लेकर जाना है, गोगल्स नहीं लेकर जाने हैं, हेड गियर्स जो होते हैं वो नहीं लेकर जाने हैं, स्कार्फ नहीं लेकर जाना है। जैकेट का सवाल है सर कि जैकेट लेकर जाना है कि नहीं, यानी सर्दियां हैं तो सर्दियों में हम ठंड से मर जाएंगे, ऐसे कैसे जाएंगे टी शर्ट के अंदर, ट्राउजर के अंदर, तो क्या हम जैकेट पहन के जा सकते हैं? तो आप स्वेटर या गर्म कपड़ा पहन के जा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि मौसम के अनुसार ही ड्रेसिंग कोड होता है। तो कोई भी साथी जो है वो स्वेटर, जैकेट जो है वो आप पहन के जा सकते हो, लेकिन उसके पीछे कुछ कंडीशन है, उनका आपको ध्यान में रखना है। और इसके बाद या पेन, पेंसिल, पेपर ये भी आपको नहीं लेकर जाना है, बुक, कैलकुलेटर, बैग नहीं लेकर जाना है, बोतल आपको नहीं लेकर जाना है, शूज आपको नहीं पहनकर जाना है, फुटवियर आपको ऐसी नहीं पहनकर जानी है जिनका जो जो तल होता है वो बड़ा हो, ठीक है, यानी ऐसी फुटवियर नहीं पहन के जानी है जिसका सोल बड़ा हो, मोटा हो, ठीक है। लार्ज बटन्स नहीं लगे होने चाहिए। आप ऐसा फैंसी जैकेट मत पहन के जाना जिसके बटन बड़े बड़े हो, ठीक है। जैसे फीमेल्स के जो फैंसी जैकेट आते हैं उनमें बड़े बड़े बटन लगे हुए होते हैं, जो क्या बोलते हैं बेल्ट वगैरह लगे हुए होते हैं, वो आपको नहीं पहन के जाना है। सिंपल कोई आप या तो स्वेटर पहन के जाओ या आप कोई प्लेन जैकेट पहन के जाओ जिसके अंदर कोई बड़ा बटन नहीं लगा हुआ हो, ठीक है। उसके बाद clothing not appropriate for the ambient weather, weather के अकॉर्डिंग जो है आपको बताया गया है कि आपको पहनना है, ठीक है। इसके बाद में कुछ और चीजें आपको बताई गई है कि आप एग्जाम हॉल के अंदर किसी से बात नहीं कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में देखो क्या करना है, आगे दिया है ड्रेसिंग, ड्रेसिंग आपको दिया। ड्रेसिंग मैंने वैसे आपको बता दिया है कि ड्रेसिंग के अंदर देखो आप जो है स्वेटर पहन के चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं, बड़े बटन नहीं होने चाहिए, गहने वहने आपको कुछ भी पहनकर नहीं जाना है। अब यहाँ पर देखिए नीचे आते हैं, what you should carry into the examination centre. इसके अंदर आपको यहां पर बताया गया है पहला कि original and clear print of the admit card with sign declaration as mentioned in A. A एक पॉइंट है जो ऊपर आपको दिखाऊंगा, उसके अंदर आपको बताया गया कि साइन डिक्लेरेशन आपका मेंशन होना चाहिए। उसके लिए आप क्या कर सकते हो इसको लेकर हम बात करेंगे। और original and valid ID proof आपको लेकर जाना है, फोटो का नहीं बोला है, अलग से फोटो लेकर जाने का नहीं बोला है। आप अपनी इच्छा से अगर एक या दो पासपोर्ट साइज फोटो लेकर जाना चाहो तो लेकर जा सकते हो। कुछ बच्चे ये भी पूछते हैं कि सर मोबाइल और बैग वगैरह रखने की सुविधा मिलेगी क्या, तो ये डिपेंड करता है सेंटर, यानी सेंटर टू सेंटर ये वेरी करता है कि वहां पर आपकी बैग जमा करने के लिए जगह है या नहीं है। कुछ जगह आपको मिल जाएगी जहां पर एग्जाम सेंटर के अंदर ही जो आपके बैग रखवा दिए जाएंगे, कुछ जगह आपको बाहर जो शॉप्स वगैरह होगी वहां पर अरेंज करना पड़ेगा, तो इस बात का भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद में देखिए जो सेल्फ डिक्लेरेशन वाली बात बोली गई है, इसके लिए आपको जो आपका एडमिट कार्ड है उसके ऊपर तो जगह नहीं दी गई है, ठीक है, उसके ऊपर नोट डाउन करके ले जाने का भी नहीं बोला गया है स्पष्ट रूप से। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, मैं आपको यहां पर बता देता हूं। देखो ये चीज आप या तो इसका एक प्रिंट आउट निकाल लो, कहां से कहां तक का ये दिया गया, I have read the instruction that have been uploaded with the admit card and have understood the contents and the requirement mentioned therein. I also understand that AIIMS New Delhi does not disclose question paper as per its policy framed under AIIMS Act 1956 and the copying of questions and transmitting them if, uh, in any form will be viewed as a serious form of malpractice liable for appropriate criminal proceeding. ये जो चीज है ना, इसको बोला गया है सेल्फ डिक्लेरेशन आपको करना है। तो आप क्या कर सकते हो, इसको यहां से कॉपी करके एक जब प्रिंट आउट आप एडमिट कार्ड का निकालो तो एक पेज पर ये इतना सा आप प्रिंट करवा लेना, ठीक है। क्योंकि ज्यादातर क्या होता है कि एडमिट कार्ड के साथ में ये दिया हुआ होता है सेल्फ डिक्लेरेशन, इधर आपको डेट और इधर आपको प्लेस ऐसे लिखा हुआ आता है, ठीक है, और इधर आपको साइन दिया हुआ होता है, ठीक है। यहां पर आपको सिग्नेचर का ऑप्शन दिया होता है कि कैंडिडेट यहां पर सिग्नेचर करे। तो इस तरह से आप ये जो फॉर्मेट है ये एक पेज पर निकलवा कर लेकर जा सकते हो। एक तो ये ऑप्शन है, दूसरा ऑप्शन है कि वहां सेंटर पर जाने के बाद में आपको पता चलेगा कि भी इसका क्या लफड़ा है, इसका क्या करना है, ठीक है। बाकी आप प्रिंट आउट निकलवा के या लिख कर आप लेकर जाइएगा, हो सकता है कि एडमिट कार्ड पर ही आपसे ये चीज नोट करवा के आपके साइन करवा ले, ये भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो आप दोनों ही तरीके अपना सकते हो, बाकी इसकी आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और प्रॉपर तरीके से आप बढ़िया से तैयार होकर एग्जाम देने के लिए जाइए। और एडमिट कार्ड जो है वो जरूर आप दो शिफ्ट के अंदर या अलग-अलग दिन एग्जाम है तो निकलवा लीजिएगा। ओके, थैंक यू. और धोरा क्लासेस एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया तो जरूर कीजिए, वहां पर आपको तमाम नोट्स और टेस्ट सीरीज मिल जाएगी और जरूर आप उनका फायदा उठाइए। थैंक यू, धन्यवाद। और जो मैराथन क्लासेज और हमारी रिसेंटली क्लासेज हुई है उनको आप जरूर देखिएगा, उनसे आपको डेफिनेटली एग्जाम में फायदा मिलने वाला है। ठीक है, तो मिलते हैं आगे नई क्लास में, तब तक के लिए आप सभी को थैंक यू, जय हिंद।